आदिवासी लोगों को पढ़ने लिखने के लिए कोई बड़ी सहूलियत जैसे चाहिए वैसे नहीं मिल रही है, इसलिए आदिवासी लोग अन्य समाज की तलब में ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है। इस बात को लेकर केशोरी पुलिस थाने में आदिवासी लोगों के लिए लाइब्रेरी खोली गई, जिसका फायदा आदिवासी लोगों को हो रहा है। कहते हैं कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, लेकिन गोंदिया जिले के अंतर्गत आने वाले कई ऐसे आदिवासी लोग हैं जो अशिक्षित माने जाते हैं। इसका कारण सरकार हो, राजनेता हो या हो फिर प्रशासन, इनके द्वारा सही मायने में आदिवासियों को पूरी सहूलियत नहीं मिल पा रही है, जिससे आदिवासी समाज के लड़के लड़कियां आज भी अज्ञानता के अंधेरे में अपना जीवन बिता रहे हैं। आदिवासी के बहुत ही कम ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं, किंतु अधिकतर लोगों को शिक्षा प्रणाली से जुड़ी वस्तुएं मुहैया नहीं हो पा रही है। इस बात को ध्यान में रखते हुए गोंदिया जिले के अंतर्गत आने वाले केशोरी पुलिस थाने में एक स्वतंत्र पढ़ने के लिए लाइब्रेरी बनाई गई है। इस लाइब्रेरी में गांव के लोग आकर किताबें पढ़ते हैं, जिससे उनके ज्ञान में बढ़ोतरी हो रही है। इस बारे में केशोरी थाने की महिला कांस्टेबल मीना एवं माउली ग्रुप के महिला सदस्यों ने जानकारी दी।
आप ये बताएं कि जिस तरह से अम्बोरा के पुलिस थाने में ये जो लाइब्रेरी लगाई गई है वो कितनी महत्वपूर्ण है?
ये महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि जो भी आदिवासी के बच्चे हैं या आदिवासी नक्सलग्रस्त भाग के जो भी बच्चे हैं वो यहाँ आके पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पढ़ने का मकसद एम पी एस सी वगैरह जो भी है वो वहाँ पे वो पढ़ सकते हैं और उनको पूरी सुविधा दी जा सकती है, क्योंकि जो भी हमारे अधिकारी वर्ग है वो पूरे अच्छे से उनको बता सकते हैं। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि जो भी बच्चे पढ़ना चाहते हैं अच्छे से एम पी एस सी वगैरह, तो वो आके यहाँ पे लाइब्रेरी का फ़ायदा ले सकते हैं।
कहते हैं कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब। इस संकल्पना को साकार करने के लिए केशोरी पुलिस स्टेशन द्वारा ये जो पहल की गई है काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे इस लाइब्रेरी में आप देख सकते हैं पीछे में कि एक से बढ़कर एक ऐसे किताबें हैं जिससे नॉलेज बढ़ सकता है और इस गांव के परिसर के आदिवासियों के बच्चे यहाँ आते हैं, रोज़ाना पढ़ते हैं। बच्चे क्या बड़े बुजुर्ग भी आते हैं और अपने नॉलेज में इजाफा करते हैं। और ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि देश को यदि अच्छा शिक्षित और मजबूत करना हो तो यकीनन शिक्षा का दायरा बढ़ना भी उतना ही मजबूत है। और इस बात को ध्यान में रखते हुए किशोरी पुलिस थाना द्वारा ये जो कामकाज किया गया है इसकी पूरे राज्य में सराहना हो रही है। किशोरी पुलिस थाने से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मिरे, INBCN news, nagpur.